ब्रेक के बाद आप सभी का बहुत स्वागत है सात की बात में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आत्मनिर्भर नारी शक्ति कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने महिला उद्यमियों के लिए सोलह सौ पच्चीस करोड़ की राशि भी जारी की है। पीएम मोदी ने दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़े महिला स्व सहायता समूहों की महिला सदस्यों से बातचीत की और फिर देश को संबोधित किया। पीएम मोदी ने कहा कि महिलाओं में उद्यमशीलता का दायरा बढ़ाने के लिए आत्मनिर्भर भारत के संकल्प में अधिक भागीदारी के लिए आज बड़ी आर्थिक मदद जारी की गई है। फूड प्रोसेसिंग से जुड़े उद्यमी हो, महिला किसान उत्पादक संघ हो या फिर दूसरे स्व सहायता समूह, बहनों के ऐसे लाखों समूह के लिए सोलह सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि भेजी गई है।
इससे हमें देश भर में चल रहे नारी शक्ति के सशक्त आंदोलन के दर्शन होते हैं। साथियों, कोरोना काल में जिस प्रकार से हमारी बहनों ने स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से देशवासियों की सेवा की, वो अभूतपूर्व है। मास्क और सैनिटाइजर बनाना हो, जरूरतमंदों तक खाना पहुंचाना हो, जागरूकता का काम हो, हर प्रकार से आपके सखी समूहों का योगदान अतुलनीय रहा है। अपने परिवार को बेहतर जीवन देने के साथ साथ देश के विकास को आगे बढ़ाने वाली हमारी करोड़ों बहनों का मैं अभिनंदन करता हूं। साथियों, महिलाओं में उद्यमशीलता का दायरा बढ़ाने के लिए आत्मनिर्भर भारत के संकल्प में अधिक भागीदारी के लिए आज बड़ी आर्थिक मदद जारी की गई है। फूड प्रोसेसिंग से जुड़े उद्यम हो, महिला किसान उत्पादक संघ हो या फिर दूसरे सेल्फ हेल्प ग्रुप, बहनों के ऐसे लाखों समूहों के लिए सोलह सौ करोड़ रुपए से अधिक राशि भेजी गई है। रक्षाबंधन से पहले जारी इस राशि से करोड़ों बहनों के जीवन में खुशियां आए, आपका कामकाज फले फूले, इसके लिए आपको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथियों, स्वयं सहायता समूह और दीनदयाल अंत्योदय योजना आज ग्रामीण भारत में एक नई क्रांति ला रही है और इस क्रांति की मशाल महिला सेल्फ हेल्प समूहों से से संभव हुआ है और उन्होंने संभाल करके रखी है। बीते छह सात वर्षों में महिला स्वयं सहायता समूहों ने के आंदोलन और तेज हुआ है। आज देश भर में लगभग सत्तर लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप है, जिनसे लगभग आठ करोड़ बहनें जुड़ी हैं। पिछले छह सात सालों के दौरान स्वयं सहायता समूहों में तीन गुना से अधिक बढ़ोतरी हुई है। तीन गुना अधिक बहनों की भागीदारी सुनिश्चित हुई है। ये इसलिए अहम है क्योंकि अनेक वर्षों तक बहनों की आर्थिक सशक्तिकरण की उतनी कोशिश ही नहीं की गई थी जितनी होनी चाहिए थी। जब हमारी सरकार आई तो हमने देखा कि देश के करोड़ों बहनें ऐसी थी जिनके पास बैंक खाता तक नहीं था, वो बैंकिंग सिस्टम से कोसों दूर थी। इसलिए हमने सबसे पहले जनधन खाते खोलने का बहुत बड़ा अभियान शुरू किया। आज देश में बयालीस करोड़ से अधिक जनधन खाते हैं। इनमें से करीब पचपन पचपन प्रतिशत खाते हमारी माताओं बहनों के हैं। इन खातों में हजारों करोड़ रुपए जमा है। अब रसोई के डिब्बे में नहीं, वरना हमें मालूम है ना गांव में क्या करते हैं, रसोई के अंदर जो डिब्बे होते हैं ना, कुछ बचे खुचे पैसे उसमें रख देते हैं। अब पैसे रसोई के डिब्बे में नहीं, पैसे बैंक के खाते में जमा हो रहे हैं। बहनों और भाइयों, हमने बैंक खाते भी खोले और बैंकों से ऋण लेना भी आसान कर दिया। एक तरफ मुद्रा योजना के तहत लाखों महिला उद्यमियों को बिना गारंटी का आसान ऋण उपलब्ध कराया, वहीं दूसरी तरफ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को बिना गारंटी ऋण में भी काफी बढ़ोतरी की।
राज्यसभा में कल हुए हंगामे को लेकर आज विपक्षी दलों के सांसदों ने संसद से विजय चौक तक पैदल मार्च किया। मार्च में विपक्षी नेताओं ने सरकार पर तानाशाही और लोकतंत्र की हत्या करने का आरोप लगाया है। विपक्ष के इन आरोपों पर अब बीजेपी ने पलटवार किया। बीजेपी ने कहा कि विपक्ष ने लगातार हंगामे करके संसद को सड़क बना दिया गया है। इसी बीच बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा कहते हुए नजर आए कि जिस प्रकार का व्यवहार आज कांग्रेस पार्टी और कुछ अन्य विपक्षी पार्टियां सड़क पर उतरकर कर रही हैं, जिस प्रकार अराजकता संसद के अंदर विपक्षी पार्टियों और खासकर राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने दिखाया, उससे पूरा देश और लोकतंत्र शर्मसार हुआ। उन्होंने कहा कि एक सुरक्षाकर्मी भी हताहत हुई हैं, वो भी अस्पताल में है। ये वही विपक्षी हैं जो कह रहे थे कि संसद का एक विशेष सत्र बुलाना चाहिए, मगर जब सत्र चल रहा था कोरोना पर एक दिन भी चर्चा नहीं होने दी। इसके साथ ही आज केंद्रीय मंत्री द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। आपको बता दें कि राहुल गांधी लगातार पेगासस मामले को लेकर लामबंद नजर आ रहे हैं।
Thank you everybody for coming here. The parliament session is over, and frankly, as far as sixty percent of the country is concerned, there has been no parliament session, because the voice of sixty percent of this country has been crushed, humiliated, and yesterday in the Rajya Sabha, physically beaten. We raised the issue of Pegasus. We asked the government to debate Pegasus. The debit, the government refuses to debate Pegasus. We raised the issue of farmers outside Parliament because we cannot raise it inside Parliament. We raised the issue of price rise outside Parliament because we could not raise it inside Parliament. And today we have come here to speak to you because we are not allowed to speak inside Parliament. This is nothing short of the murder of the democracy of this country. आप आप सरकार के स्पोक्समैन हैं क्या? सरकार ने आपको ये बोलने को कहा है? मैं पूछ रहा हूं आपसे, आप सरकार आप सरकार के स्पोक्समैन हो क्या? आप सरकार के लिए काम करते हो क्या? नहीं, आप मीडिया के आदमी नहीं हो, आप सरकार के आदमी हो, क्योंकि मीडिया की सच्चाई मैं बताता हूं। अब बताने दीजिए, अब बताने दीजिए, अब बताने दीजिए। पहली बार पहली बार राज्यसभा में सांसदों की पिटाई की गई है। बाहर से लोगों को बुलाकर नीली वर्दी में डालकर सांसदों को धक्का मुक्की मारपीट की गई है।
और आप ये सवाल पूछ रहे हो कि स्पीकर को दुख हो रहा है, वाइस चेयरमैन चेयरमैन को दुख हो रहा है। चेयरमैन की क्या जिम्मेदारी है? चेयरमैन की जिम्मेदारी हाउस को चलाने की है। चेयरमैन ने हाउस को पिछले दिनों में क्यों नहीं चलाया? स्पीकर ने क्यों नहीं चलाया? जो विपक्ष के दिल में बात है वो हम क्यों नहीं रख सकते हैं? इसका इसका क्या जवाब है? मैं आपको बताता हूं, ठहर जाइए ठहर जाइए, मैं आपको बताता हूं, मैं आपको और हिंदुस्तान को बताता हूं यहां हाउस में कौन किस प्रकार से विपक्ष को रोक रहा है। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री, भाइयों और बहनों, युवाओं, जो आप घर में बंद हो आज, जो आपके फोन में पेगासस है, आप सुनिए, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री इस देश को बेचने का काम कर रहा है। हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री दो तीन उद्योगपतियों को हिंदुस्तान की आत्मा बेच रहा है। इसीलिए विपक्ष हाउस के अंदर ना किसानों की बात कर सकता है, ना बेरोजगारों की बात कर सकता है, ना इंश्योरेंस बिल की बात कर सकता है, ना पेगासस की बात कर सकता है। यह सच्चाई है। हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री हिंदुस्तान को बेच रहा है। धन्यवाद।
आज बहुत पीड़ा के साथ हम सब आपके समक्ष आए हैं। जो जो बहुत ही दुखद शर्मनाक घटनाएं हमने लगातार इस सेशन में देखी, दोनों सदनों को चलने नहीं देना और खास तौर पे उच्च सदन जो राज्यसभा में जो व्यवहार रहा है विपक्ष का, उससे आज पूरे सदन की गरिमा भी टूटी है, गिरी है। चेयरमैन के ऊपर अनाप शनाप बेबुनियाद आरोप लगाकर चेयरमैन की डिग्निटी को भी इन्होंने बहुत हर्ट किया है और एक प्रकार से new low in parliamentary democracy का प्रदर्शन हमने राज्यसभा में प्रमुख विपक्षी दलों के व्यवहार में देखा।
देश के लगभग पंद्रह करोड़ बच्चे और युवा आज भी औपचारिक शिक्षा व्यवस्था से वंचित हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने आज ये जानकारी दी। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि देश में लगभग पच्चीस करोड़ की आबादी के लिए साक्षरता व्यवस्था उनकी पहुंच से दूर बनी हुई है। धर्मेंद्र प्रधान आज भारतीय उद्योग परिसंघ की वार्षिक बैठक के मौके पर आयोजित सेशन में रोजगार सृजन एवं उद्यमिता विषय पर संबोधित कर रहे थे, जिस दौरान उन्होंने ये बात कही। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने कहा कि अगर हम तीन से बाईस साल के बच्चों के आंकड़े देखते हैं तो सरकारी, प्राइवेट और चैरिटेबल स्कूल, आंगनबाड़ी, उच्च शिक्षा संस्थानों और स्किल इकोसिस्टम से जुड़ी सभी व्यवस्थाओं में पढ़ने वाले बच्चों और युवाओं की संख्या लगभग पैंतीस करोड़ है, जबकि इस एज ग्रुप में सम, समय देश की आबादी लगभग पचास करोड़ है। साथ ही उन्होंने कहा कि इससे साफ है कि पंद्रह करोड़ बच्चे और युवा आज भी औपचारिक शिक्षा व्यवस्था से बाहर हैं। हम इन सभी को वापसी अपनी शिक्षा व्यवस्था से जोड़ना चाहते हैं ताकि आगे बढ़ सकें।
प्रधानमंत्री जी की जो चार बिंदु पे फोकस है, शिक्षा, इक्विटी, क्वालिटी, एक्सेस और अफोर्डेबिलिटी, ये चार बिंदु पे शिक्षा की रचना को किया जाएगा। पिछले पच्चीस साल से भारत सरकार की इंटरवेंशन रही है स्कूली शिक्षा में, कॉन्करेंट लिस्ट में ये व्यवस्था व्यवस्था है, लेकिन इस बार थोड़ा उसमें से एक नई रूप दिया जा रहा है। जो वर्टिकल में, जो व्यवस्थाओं में पैसा दिया जाता था उसको रखते हुए, उसको थोड़ा और बढ़ाते हुए, उसकी दायरे को बढ़ाते हुए इस योजना को लिया गया, जिसमें sustainable development goal, S D G goal for education को ध्यान में रखा गया है।
हिमाचल प्रदेश में पहाड़ों पर लगातार कहर जारी है और इसी कड़ी में लगातार कुछ तस्वीरें सामने आई हैं। अगर बात हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले की करें तो यहां पर अब भी जिंदगी और मौत के बीच जंग जारी है। देखिए रिपोर्ट। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में एक बस और अन्य वाहनों के भूस्खलन की चपेट में आने के बाद मलबे में फंसे लोगों की तलाश और बचाव के लिए अभियान लगातार जारी है। आज चार शव और बरामद किए गए, जिसके बाद मरने वालों की संख्या बढ़कर चौदह हो गई है। वहीं कई लोग अब भी लापता बताए जा रहे हैं। किन्नौर के उपायुक्त आबिद हुसैन सादिक ने बताया है कि बचाव कार्य शुरू करने के बाद भूस्खलन स्थल से चार और शव बरामद हुए। अभी तक चौदह शव बरामद हो चुके हैं। राज्य आपदा प्रबंधन निदेशक सुदेश कुमार मोख्ता ने बताया कि कुछ वाहनों के साथ ही मलबे में हिमाचल सड़क परिवहन निगम की एक और बस भी दब गई थी। बस बुरी तरह क्षतिग्रस्त हालत में मिली है, जबकि एक बोलेरो वाहन अब भी मलबे में दबा है। निचार तहसील के निगुलसारी क्षेत्र के चौरा गांव के पास राष्ट्रीय राजमार्ग पांच पर बुधवार की दोपहर को भूस्खलन के बाद पहाड़ से गिरे पत्थरों की चपेट में हिमाचल सड़क परिवहन निगम की एक और बस आ गई थी, जो रिकांग पियो से शिमला होते हुए हरिद्वार जा रही थी। बस जहां क्षतिग्रस्त हुई उस स्थल पर मौजूदा बचाव कर्मियों का एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें एक बचाव कर्मी को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि बस भारत तिब्बत सीमा पुलिस की सत्रहवीं बटालियन के जवानों को मिली थी। एक अन्य बचावकर्ता का कहना है कि अभियान को आगे बढ़ाने के लिए दस्ताने लाए जाने चाहिए, जबकि राज्य आपदा प्रबंधन निदेशक सुदेश कुमार मोक्था ने बताया कि गुरुवार को सुबह छह बजे बचाव कार्य फिर से शुरू किया गया। स्थानीय पुलिस के सदस्य, होमगार्ड, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल, भारतीय तिब्बत सीमा भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस संयुक्त रूप से बचाव अभियान चला रहे हैं। अधिकारियों ने बुधवार रात करीब दस बजे तलाश अभियान स्थगित कर दिया था। बुधवार को दस लोगों के शव मिले थे तथा तेरह घायलों को बचा लिया गया था, जबकि कई अन्य के मलबे में दबे होने की आशंका है। भावनगर के थाना प्रभारी ने बुधवार को कहा था कि करीब पच्चीस से तीस लोग मलबे में दबे हुए हैं। प्रारंभिक जानकारी सामने आने के बाद हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने राज्य विधानसभा को बताया था कि मलबे के नीचे पचास से साठ लोगों के फंसे होने की आशंका है, लेकिन निश्चित संख्या का पता नहीं चल पाया। किन्नौर के उपायुक्त ने बताया कि बस में चालीस से अधिक यात्री सवार थे। अधिकारियों ने बताया कि बचाव अभियान के दौरान बुधवार को एक टाटा सुमो भी मिली थी, जिसमें आठ लोग मृत मिले। पत्थर गिरने से एक ट्रक नीचे नदी के किनारे लुढ़क गया और उसका चालक का शव बरामद हुआ है। एक पूरी तरह से क्षतिग्रस्त ऑल्टो कार भी बरामद की गई है, लेकिन उसके अंदर कोई नहीं था। यानी ये कहा जा सकता है कि पहाड़ों से लगातार पत्थर दरक रहे हैं और इसकी बानगी तस्वीरों में देखी जा सकती है। इसकी भेंट आम व्यक्ति चढ़ता हुआ नजर आ रहा है। Bureau report, news world India. Delhi cantt इलाके में एक नगला में एक नौ साल की मासूम बच्चे के कथित रेप और उसके बाद हत्या को लेकर भारी विरोध देखने को मिला था। विपक्षी दलों ने राष्ट्रीय राजधानी की कानून व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए केंद्रीय गृह मंत्री की जिम्मेदारी पर भी सवाल खड़े कर दिए थे। लेकिन गृह मंत्रालय ने नंगला में रेप और हत्या और मयूर विहार में एक बच्ची के साथ रेप की घटना को बेहद सख्ती के साथ लिया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के प्रवक्ता ने गुरुवार को ट्वीट करते हुए कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के निर्देशानुसार गृह मंत्रालय ने दिल्ली के नंगला इलाके में एक बच्चे के साथ दुष्कर्म और हत्या के मामले तथा मयूर विहार में एक बच्चे के साथ दुष्कर्म मामले की दिल्ली पुलिस के साथ समीक्षा की। गृह मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि दिल्ली पुलिस केस दर्ज होने के तीस दिनों के अंदर अदालत में चार्जशीट दायर करने के लिए प्रतिबद्ध है, जिससे इन मामलों को जल्द से जल्द सुनवाई हो सके। दोनों ही मामलों की दिल्ली की फास्ट ट्रैक विशेष अदालतों में सुनवाई की जाएगी। वहीं देश की राजधानी दिल्ली में छह साल के बच्चे के साथ कथित रेप का मामला सामने आया है। दिल्ली पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया, साथ ही पीड़ित बच्ची को मेडिकल जांच के लिए एम्स रेफर कर दिया गया। दरअसल मामला मयूर विहार पुलिस स्टेशन के अंतर्गत इलाके का है, जहां छह साल के बच्चे के साथ कथित रेप की खबर सामने आई थी। दिल्ली पुलिस ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि I P C की धारा तीन सौ छिहत्तर ए बी यौन अपराधों से संरक्षण एक्ट समेत S C S T act संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया।
पूर्वी दिल्ली की डी सी पी प्रियंका कश्यप के मुताबिक मामले में एक आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया। उन्होंने बताया कि आगे जांच जारी है और उचित कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले राजधानी दिल्ली कैंट के नागला इलाके में नौ साल की बच्चे की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी, जिसके बाद मृतक बच्चे के माता पिता ने आरोप लगाया था कि उसका बलात्कार कर हत्या की गई। साथ ही उन्होंने आरोप लगाया था कि शमशान घाट के पुजारी ने उनकी सहमति के बिना ही उसका अंतिम संस्कार कर दिया। वहीं बच्चे के परिजन समेत सैकड़ों की तादाद में जुटे लोगों ने धरना प्रदर्शन कर दोषियों के खिलाफ मौत की सजा की मांग की। पुलिस ने बताया कि इस पूरे मामले में चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एक बार फिर से दिल्ली शर्मसार हुई है। दिल्ली में लगातार रेप की घटनाएं बच्चियों के खिलाफ लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है, जिसको लेकर अब गृह मंत्रालय पूरी तरह से सख्त नजर आ रहा है। गृह मंत्रालय की तरफ से दिल्ली पुलिस को समन भेजा गया है कि तीस दिन के अंदर चार्जशीट दाखिल होनी चाहिए। वहीं फास्ट ट्रैक कोर्ट में इन मामलों की जांच होनी चाहिए। कांग्रेस ने दावा किया है कि पार्टी का ऑफिशियली ट्विटर हैंडल लॉक कर दिया गया। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने फेसबुक पर लिखा, जब हमारे नेताओं को जेल में बंद कर दिया गया, हम तब नहीं डरे, तो अब ट्विटर अकाउंट बंद करने से क्या खाक डरेंगे। हम कांग्रेस है, जनता का संदेश है, हम लड़ेंगे, लड़ते रहेंगे। अगर बलात्कार पीड़ित बच्ची को न्याय दिलाने के लिए आवाज उठाना अपराध है तो यह अपराध हम सौ बार करेंगे। जय हिंद, सत्यमेव जयते। इससे पहले कांग्रेस ने शनिवार को दावा किया था कि राहुल गांधी का ट्विटर अकाउंट सस्पेंड किया गया है। हालांकि बाद में कहा गया कि लॉक किया गया। बाद में बुधवार रात कांग्रेस ने उसके पांच और सीनियर लीडर्स के ट्विटर अकाउंट लॉक किए जाने का दावा किया है। इनमें पार्टी महासचिव और पूर्व मंत्री अजय माकन, लोकसभा में पार्टी के व्हिप मणिकम टैगोर, असम प्रभारी और पूर्व केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह और महिला कांग्रेस अध्यक्ष सुष्मिता देव भी शामिल हैं। मुंबई कांग्रेस कमेटी का भी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल को लॉक बताया जा रहा है। कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष चरण सिंह सापरा ने इस पर कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की। उनका कहना है कि इस मामले में वो ट्विटर को चिट्ठी लिखेंगे और अपना विरोध दर्ज कराएंगे। राहुल गांधी ने कुछ दिनों पहले दिल्ली कैंट रेप पीड़िता के परिवार से मुलाकात की फोटो ट्वीट की थी। इस पर माइक्रो ब्लॉगिंग साइट का कहना है कि ये उनके नियमों का उल्लंघन है। ट्विटर ने राहुल के उस ट्वीट को हटा दिया। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने इस ट्वीट को लेकर दिल्ली पुलिस और ट्विटर से शिकायत की थी। एन सी पी सी आर ने पीड़िता के परिवार की तस्वीर पोस्ट करने के लिए राहुल पर कार्रवाई की भी मांग की थी। आयोग का कहना था कि ये जुवेनाइल जस्टिस एक्ट और protection of children from sexual offence act का उल्लंघन है। आज सुबह कांग्रेस के communication in charge secretary Pranav Jha ने पी एम मोदी, I T मंत्री अश्विनी वैष्णव और ट्विटर चीफ जैक डोर्सी को टैग करते हुए ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि पार्टी ने अपना विरोध दर्ज कराया और सभी तरह के अन्याय के खिलाफ लड़ाई जारी रखने का वादा भी किया है।
और आज की हमारी आखिरी खबर जो है वो पूरी तरह से पॉजिटिव है। महाराष्ट्र में रहने वाली दस साल की अनीशा पाटिल बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिली। अनीशा ने मेल करके उनसे मिलने की इच्छा जाहिर की थी। इस पर प्रधानमंत्री मोदी का बुलावा आया। अनीशा के पास प्रधानमंत्री के लिए कई सवाल थे। उन्होंने सभी सवालों के जवाब भी दिए। बात बात में बच्ची ने पूछ लिया कि आप राष्ट्रपति कब बनेंगे। ये सवाल सुनकर प्रधानमंत्री अपनी हंसी नहीं रोक पाए। अहमदनगर की अनीशा किसी सामान्य परिवार से नहीं, उसके पिता डॉक्टर सुयश विखे पाटिल सांसद हैं। दादा राधाकृष्ण विखे पाटिल भी महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री रहे और कांग्रेस से भाजपा में शामिल हुए। अनीशा पिछले कई महीनों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करना चाह रही थी। पेरेंट्स उसे समझाते रहे कि पी एम का शेड्यूल काफी बिजी होता है और वो शायद मिलने का समय ना दे सके। पेरेंट्स ने अनीशा की नहीं सुनी तो छोटी बच्ची ने अपने पिता के लैपटॉप से प्रधानमंत्री को ईमेल भेज दिया। मेल में अनीशा ने लिखा, हेलो सर, मैं हूं अनीशा और मैं सच में आकर आपसे मिलना चाहती हूं। कुछ दिन बाद इसका जवाब आया तो अनीशा को सपना पूरा होता लगा। पी एम की ओर से जो मेल आया उसमें लिखा था, दौड़ के चली आओ बेटा। जब विखे पाटिल परिवार संसद पहुंचा तो पी एम मोदी का पहला सवाल था कि अनीशा कहाँ है। फिर अनीशा ने पी एम मोदी से मिलने पर खुशी जाहिर की है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं। और साथ की बात में आज के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे तमाम मुद्दों के साथ।